मुखिया राम दलित राम को जान से मारने की धमकी दी गई है मुखिया ने ठाने में शिकायट कर जान बचाने की गुहार लगा आई है आपको बता दिश्वमस्तीपूर जिले के सिंग्या प्रकंड अंतरगत बिश्नुपूर्डिया पंचायत के मुखिया रामदलित राम को फोन कॉल के जर्ये जान से मारने एवं गोली से छली छली करने की धमकी दी गई इतना ही नहीं अप राधियों ने फोन पर दो मिनट 36 सकंड तक बाते की उन्होंने दो मिनट 36 सकंड तक धमकी के साथ साथ भदी भदी गालिया भी दी उन्होंने यह भी कहा साला चमरा मुख्या तुमको गोली से पूरा सरीर छली कर दूँगा जिसके बाद अब मुख्या रामदलित राम क्या कुछ कह रहा है चरा देखिए मुख्या जी जिसा की जानकारी मिले की जो है सो आज किसी व्यक्ति के द्वारा हमारे ग्राम सोंसा के बीजल यादव एवन परमेसर यादव के साला बेंसंडी वाला राम चंदर यादव पिता राम प्रगास यादव के द्वारा जो है 22 तारीक सारे 6 वजे गोली मारने की धंकी दिया गया कि कनपर्टी में हम गोली मारेंगे और पूरे जरी चलनी चलनी कर देंगे शाली चमरा मुख्या और हमारे जो है जीजाजी को पर जमी कबजा शारिकरे नहीं कड़ेगा उसमें आंगरमारी नहीं बनवाएगा तो जो हम दीक्रिक हम घंक्रिक यादिक कर डिये हैं एक काम भी बाधित होने जा रहा है और इस भाई के कारण हम थाना धर्ष महदे को लिख करते दिये हैं सिकायता वेदम साथी साथ स्पी महदे को भी हम दिये हुए है और अनुसुची जाती समस्तिपूर में भी दिये हुए आवे तो जिसा कि मुख्या राम दलित राम ने कहा या धमकी कोई और नहीं सोंसा ग्राम निवासी बीजल यादव वो परमेशर यादव ने अपने चचिरे साला के द्वारा धमकी दिलाया है क्योंकि ये दोनों भाई सरक का जमीन दो कठा आती करमन कर रखा है सरकार द्वारा उस जमीन पर आंगनवारी भवन बनाने है तो चेयन कर लिया गया है पंचायत के मुख्या होने के नाते मेरे द्वारा जमीन खाली करवाने के लिए भी कहा गया परन्तु एक भी बात नहीं सुनी गई है अब तक जिसकी सिकायत हमने समस्ती पूर्पली सदिक्चक S.C.S.T. थाने एब हम सिंग्या थाने में लेखे सिकायत कर आपने जानवाल की सुरक्षा के लिए गुहार लगाया हूँ